नमस्ते दोस्तों दुनिया भर में कई बहत खतरनाक नदिया और जीले हैं आज हम एक जील के बारे में आपको पताने जा रहे हैं जिसके बारे में जानकत आप हैरत में पढ़ जाएंगे साल 2013 में इस जील को ड्रामने वाली तस्वीरे सामने आई थी वाइल्ड लाइफ फोटोग्राफर निक ब्रोंट ने इस जील की तस्वीरे ली थी ती इन तस्वीरों में जानवरों की जम चुकी लासे थी इस जील के पानी की वज़े से जानवर पत्तर में बदल गए जी हां जान बर्पत्र में बदल गए इन दर्दनाग तस्वीरों को देखने के बाद दुनिया के लोग हैरान हो गए थे इस खतरनाग और खूबसूरत जील का नाम नेट्रों जील है जो तजानिया में इस्तित है अरुसा चेत्र के उत्री नौबरोगोजिले इस्तित नोट्रों जी जील का नमक का जील या सारी जील का जाता है माना जाते हैं कि यह जील बेहदी खतरनाग है बताया जाता है कि इस जील के संप्रक में आने वाला जीव पत्र का बन जाता है दरसल नेट्रोन जील वन्ने जीवों का घर माना जाता है बीना किसी डर के जो जील फ्लेमिंगों के ल अधिक समय तक जिन्दा नहीं रह सकते ओल टोनियो लेंगिंग ज्वाला मुखी की वज़े से इस जील का पानी खारा है यह ज्वाला मुखी दुनिया की पहली ऐसे जील है जिसमें अजीव लावा यानी नेट्रो कावरोनाइट बहार आता है नमक की जील के आसपास की पहारियों से सोडियम, कॉर्बोनेट और अन्य खजिनों के नेट्रो कॉर्बोनाइट में खीचने की वज़े से पानी खारा हो गया इस जील के पानी में पीएस की मात्रा अधिक होने की वज़े से अधिक तर जानवरों की तवचा और आंखे जल जाती है इसके साथ देर तक पानी में रहने की वज़े से जानवर मर भी जाते हैं फ्लेमिंगों पर तवचा सक्त और पपड़ी दार होने की वज़े से पानी का प्रभाव नहीं पड़ता लेकिन इनसान की तवचा नरम होती है करीब 60 डिग्री सेलसियम तक इस जील का पानी गरम हो जाता है यह नवक की जील आपको पत्तर तो नहीं बना पाती लेकिन तवचा पर ऐसा कोई घाव हो जाए जिसके बारे में आप सोच भी नहीं सकते इस जील के पानी में इनसान जितनी देर तक रुपता है उतना ही जलता है लेकिन बारेस के मोसम में पानी में पीएस की मातरा बदलती रहती है प्रिस्तितियां अगर खराब हुई तो इनस क्रिया जरूर दीजेगा अधिक जानकरी के लिए हमारे चैनल पर बने रही है लाइक सब्क्राइब तदा शेयर जरूर कीजेगा